आज की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो में आज हम सीखने वाले हैं मिशन अंकुर के 30 वेरी वेरी इम्पोर्टेंट पॉइंट्स जो कि इस साल बदलाव हुए हैं और हम सभी को वह सभी पॉइंट्स ज़रूर याद होना चाहिए जो कक्षा पहली से चौथी तक के काम आने वाले हैं। तो पहला हम देखते हैं यहाँ पर कि ओ आर एफ, इसका full form क्या होगा। तो ओ आर एफ का full form होगा ओरल रीडिंग फ्लुएंसी, जो कि हिंदी और इंग्लिश दोनों में काम आता है कि बच्चे धारा प्रवाह पठन करते हैं, उसी को ओ आर एफ बोला जाता है। अगला C F U, check for understanding question, यह महत्वपूर्ण एम टी के लिए होता है कि समझ की जांच के प्रश्न वह बीच बीच में पूछते रहें। डब्ल्यू सी पी एम, यह भी एम टी की स्लाइड में हमें देखने को मिलता है, जिसका मतलब होता है कि प्रति मिनट बच्चे कितने शब्द यहाँ पर पढ़ सकते हैं, उसको डब्ल्यू सी पी एम कहा जाता है। अगला चौथा पॉइंट है H P C, holistic progress card. जैसा कि स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, कक्षा पहली और कक्षा दूसरी का स्क्रीन पर दिया गया है एच पी सी, लेकिन अब हमें यह ऑनलाइन मिल जाएंगे डाटा हमें पूर्ति करने के बाद में। अगला पॉइंट आता है ई सी एल वन। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इस तरह के पॉइंट जो हिंदी में होते हैं उनको ई सी एल वन बोला जाता है और इंग्लिश के लिए E C L two, effective communicator language two, यानी कि अंग्रेजी, और एक जहाँ पर दिखेगा वहाँ पर हिंदी। तो यहाँ पर दो तीन कलर भी दिए गए हैं, लाल कलर हमारा पहली के लिए, नीला दूसरी के लिए। इसी प्रकार I L और I L M, यह गणित के लिए होता है, जिसका full form होता है इन्वॉल्व्ड लर्नर इन Maths, पर्यावरण से जुड़कर दैनिक गणित सीखना। आठवां पॉइंट है गणित के सात घटक। तो पहले छः घटक होते थे, लेकिन अब सातवें नंबर का गणितीय संप्रेषण घटक यहाँ पर बढ़ गया है, जिसका अर्थ है कि गणितीय चिन्हों की पहचान करना, जैसे बराबर का चिन्ह है तो बच्चे इसको समझ पाते हैं। अगला नौवां पॉइंट है हिंदी और अंग्रेजी के आठ घटक कुछ स्क्रीन पर दिए गए हैं, आप इनको देखकर अच्छे समझ सकते हैं कि अंग्रेजी और गणित में हिंदी में कौन-कौन से आठ घटक होते हैं। इसके स्क्रीन पर क्रम से भी आप देख सकते हैं कि ये सभी आठ घटक हमारी पूरे साल भर हिंदी और अंग्रेजी में चलते रहते हैं। अगला है दसवां, अंग्रेजी के चार कौशल, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना, ये चार कौशल होते हैं जो बच्चों में होने चाहिए। ग्यारहवां point G R R, screen पर आप एक चार्ट देख सकते हैं कि इसके फोल्डिंग का ही ये दूसरा रूप है जी आर आर. इसमें केवल बच्चे स्वयं के कौशल को विकसित करने के लिए अगर वो रिस्पॉन्सिबल या इंडिपेंडेंट हो जाते हैं तो इसको जीआरआर प्रक्रिया कहा जाता है। केपीआर कार्यशाला में प्रमुख व्यक्ति होते हैं जो अपने ज्ञान और विशेषताओं को सभी से साझा करते हैं। सीसीपीए यह 2024-25 में एक नया देखने को मिला है कि कमज़ोर बच्चों के लिए सीसीपीए जो करते हैं उसमें प्रत्येक स्टेप में हमें एक ही उदाहरण यहाँ पर लेना है ताकि बच्चे अच्छे से समझ पाए। जैसे पाँच प्लस चार नौ है, तो यदि हम यहाँ पर कटोरियाँ या चित्रों को बदल देंगे तो चार प्लस पाँच नौ सिखाने में हमें यहाँ पर ज़्यादा समस्या नहीं आएगी। इसलिए हम सीसीपीए कमज़ोर बच्चों के लिए एक ही उदाहरण से स्टार्ट करें। चौदह नंबर के पॉइंट में हम सीखते हैं कि निपुण भारत के कक्षा पहली और दूसरी के साक्षरता और संख्या ज्ञान के क्या-क्या लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। तो निपुण भारत की तरफ से आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि हिंदी और गणित के लिए क्या-क्या लक्ष्य निर्धारित किए गए हैं। यह हमें निम्नानुसार प्राप्त करना ही है अपनी अपनी कक्षाओं में। अगला पॉइंट आता है एनसीएफ, एफएस और एसी। मतलब एनसीएफ अब दो टुकड़ों में बंट गया है, एफएस और एसी। तो यहाँ पर जो एफएस है उसका मतलब होता है फाउंडेशनल स्टेज और एसी स्कूल एजुकेशन। अब पाँच तीन तीन चार के फार्मूले को इस एफएस और एसी के माध्यम से किस प्रकार तोड़ा गया है वह आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि तीन से पाँच तक के बच्चों को प्रिपरेटरी स्टेज में रखा गया है। इसके साथ ही आगे जब हम बढ़ते हैं तो आवधिक आकलन में हमें तीसरे से छठे दिवस तक पुनर्बलन और पुनः शिक्षण वाला शब्द देखने को मिलेगा। तो इन दोनों में क्या अंतर होता है वह आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और यह हमें तीसरे दिवस से लगाकर छठे दिवस तक बच्चों को चार दिन तक इस पर ही कार्य करवाना है। पॉइंट नंबर अठारह, कक्षा पहली और दूसरी को संख्या ज्ञान गणित विषय में सप्ताह एक से चार तक ही कहानी सुनाना है और एक सप्ताह में हमें दो कहानी ही यहाँ पर सुनाना है। इस हिसाब से यदि हम देखें तो पॉइंट नंबर उन्नीस के अनुसार चार सप्ताह में कुल टोटल आठ कहानियाँ रहेगी और आठों कहानियों को आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। कहानी नंबर एक नन्हे मदद नन्हे मददगार से स्टार्ट होती हैं और यह कहानी नंबर आठ झूला पर जाकर ख़त्म हो जाती हैं। ये हमें प्रथम चार सप्ताह में सुनाना है गणित में। शिक्षक संदर्शिका बीसवां पॉइंट इस वीडियो का सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट है, बीस और इक्कीस, क्योंकि जो शिक्षक संदर्शिका आप देख रहे हैं यह कक्षा तीन और चार के लिए है और शिक्षकों को यह पूरी शिक्षक संदर्शिका याद होना चाहिए क्योंकि यही हमारा हथियार होता है। मिशन अंकुर को सफल बनाने के लिए कहीं ना कहीं शिक्षक संदर्शिका शिक्षक साथियों को याद अवश्य होना चाहिए। तो तीन और चार के लिए चार शिक्षक संदर्शिकाएँ होती है, जो स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, और कक्षा पहली और दूसरी के लिए तीन शिक्षक संदर्शिकाएँ होती है, जिसमें गणित, हिंदी और अंग्रेजी की होती हैं, और इन पर 2024-25 लिखा हुआ अवश्य देख लें, क्योंकि ये नई अब बदल चुकी हैं। इसके बाद बच्चों की अभ्यास पुस्तिकाएँ भी आप देख सकते हैं। हमने यहाँ पर हिंदी विषय की कक्षा एक, दो, तीन, चार के चित्र स्क्रीन पर आपको दिख रहे होंगे। इस प्रकार कुछ इनमें बदलाव भी किया गया है। इसके बाद आती है हिंदी विषय की तीस कहानियों की सुनाने की बारी। तो हमारी कहानी नामक ये जो स्क्रीन पर आपको पुस्तक दिखाई दे रही है, इससे हमें तीस कहानियाँ बच्चों को अवश्य सुनाना है। मूल्यांकन कार्यपत्रक आप देख सकते हैं कि बीच में मध्य प्रदेश और अंकुर लिखा हुआ है। इस प्रकार ये हमारे नए आवधिक आकलन के ट्रैकर रहेंगे। इस साल सबसे नया काम यह हुआ है कि संवर्धन कार्यपत्रक हमारी पुस्तकों से हटा दिए गए हैं। खासकर या विशेषकर गणित की पुस्तकों में आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, इस प्रकार के संवर्धन कार्यपत्रक दिए होते थे, वह अब इस साल पुस्तकों में, बच्चों की पुस्तकों में नहीं देखने को मिलेंगे। तो यह कार्य कहीं ना कहीं शिक्षकों का कम हुआ है। अगला छब्बीस नंबर, तीन जानकारियाँ सभी बच्चों की अभ्यास पुस्तिकाओं में सबसे टॉप पर देखी जाती है। पहली सप्ताह दिवस की संख्या और दूसरा कार्यपत्रक का क्रमांक, जैसे यहाँ पर छः नंबर का क्रमांक है, और दैनिक विषय वस्तु जो काली पट्टी नीचे लिखी हुई है उसमें विषय वस्तु के बारे में यहाँ पर बताया गया कि एक से एक मिलान करना यानी कि संख्या मान, यह इस पाठ का जो है विषय वस्तु रहेगी। इसी प्रकार सबसे नीचे यदि हम वर्कशीट में देखें तो वहाँ पर हमें बच्चों के प्रदर्शन से जुड़ा आइकन देखने को मिलेगा, जो नंबर वन पे आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। दूसरा दिनांक लिखना और तीसरा शिक्षक के हस्ताक्षर। ये तीन नई चीज़ें इस वर्ष सभी बच्चों की अभ्यास पुस्तिकाओं में जुड़ चुकी हैं। इससे ही हम नई और पुरानी पुस्तकों की पहचान भी कर सकते हैं। पॉइंट नंबर 28 के अनुसार आकलन इस वर्ष छह प्रकार से लिए जा सकते हैं, जिसमें पहला लिखित, दूसरा मौखिक, तीसरा साप्ताहिक आकलन, चौथा आवधिक आकलन, पांचवा स्पॉट असेसमेंट जिसमें स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, और छठा रहेगा बेस लाइन, मिड लाइन और एंड लाइन टेस्ट के द्वारा। उनतीस नंबर पे साप्ताहिक आकलन या इसका दूसरा नाम रचनात्मक आकलन भी है, और स्क्रीन पर आप जो फोटो देख रहे हैं उसमें है आओ दोहराएं, तीनों नाम साप्ताहिक आकलन के हैं और यह छठे दिवस हर सप्ताह में लिया जाता है। तीस सप्ताह तक इसको हमें अनवरत निरंतर चलाना है। तो किस प्रकार आकलन है स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, एक यहाँ पर फोटो दिया गया और सबसे नीचे आप आइकन, शिक्षक हस्ताक्षर और दिनांक भी स्पष्ट रूप से देख पा रहे होंगे। और अंतिम पॉइंट है आवधिक आकलन। तो कक्षा एक, दो, तीन, चार में पूरे साल भर दस, बीस, तीस सप्ताह में तीन बार आवधिक आकलन लिया जाता है, जिसका साप्ताहिक और वार्षिक आप स्ट्रक्चर यहाँ पर देख सकते हैं कि सप्ताह एक से नौ तक हम पढ़ाते हैं तो दसवें सप्ताह में हमें आवधिक आकलन लेना है। और आवधिक आकलन में पहले और दूसरे दिन ही हमें आवधिक आकलन लेना है। इसके बाद दिवस तीन से दिवस छः अर्थात चार दिन तक हमें बच्चों का पुनः शिक्षण एवं पुनर्बलन का कार्य करवाना है और यह हमें सभी कक्षाओं में करवाना है, जैसा कि स्ट्रक्चर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।